नियर्दिक जी कंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत बुक्षान हुआ है कंग्रेस ने देश के सामर्थ पर कभी भी विश्वास नहीं किया वे अपने आपको शासक मानते रहे और जनता जनारदन को हमेशा कबंतर आठते गए छोटा आठते गए अधनियतिक जी देश के नागरीकों के लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूँ मैं नाम बोड़ते हूँ उनको जड़ा चुबन होगी लेकिन 15 अगस्त लाल किले से प्रदान मंतरी नहरू ने जो कहा था वो मैं जड़ा पढ़ता हूँ लाल के लिए से भारत के प्रथम प्रदान मंतरी ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूँ नहरू जी ने उन्हेंने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते जितना की युरोप वाले या जपान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं नहीरू जी लाल के लिए से बोल रहा है यह ना समझे यह ना समझे यह ना समझे कि वह कौमे यह ना समझे कि वह कौमे कोई जादू से खुशाल हो गई वो मैनत से हुई है और अक्ड से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं यानि यानि नहरू जी यानि नहरू जी की भारतियों के प्रती सोच थी कि बारतिया आलसी है नहरू जी की भारतियों के लिए सोच थी कि बारतिया कमक्रे के लोग होते हैं और आदनी अद्दक जी इंद्राजी की सोच भी उससे जादा अलग नहीं थी इंद्राजी ने जो लाल किले से पंद्राज़ को कहा था बुर्भाग्यवर्ष हमारी आदत ये है कि जब कोई शुब काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मत तुरुष्टी की भावना से गस्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती हैं तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखतर के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही ने कर पाएं लेकिन कॉंग्रेस के लोगों को ऐसा ही समझते थे और आज भी आज भी वही सोच लेकिने को मिलती है और आज वही आज लेकिने को अड़ी आज लेकिने लेकिने को अव्ट इन अप्डेस